नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आप लोग के लिए फिर से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, The Tiger King का एक तरीके से आप summery कह सकते हैं, या इस पे आपको ये लिखने के लिए आता है, 80 वर्ड्स में लिखना होता है आपको। और पहले ये मुझे काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने ये आपको प्रोवाइड नहीं किया हुआ था। बट मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए ये English का पेपर है और English के पेपर में मुझे ये क्वेश्चन दिखा यहाँ पे, आ, तो इसलिए मैंने सोचा कि ये प्रोवाइड ये आपको देना बहुत ज़रूरी है ताकि आप लिख सके, ठीक है। Give a character sketch of The Tiger King. तो The Tiger King के बारे में आपको लिखना है, तो उनका कैरेक्टर स्केच ये 80 वर्ड्स का, अ, वर्ड्स में आपको लिखना है और मार्क्स आपको इस पे 6 नंबर मिलने हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसी वजह से मैंने ये, अ, लिखा है। और मैं आपको बहुत चलिए बता देती हूँ ईजी वे में कि आपको याद ना करना पड़े, अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा हो तो एटलीस्ट कुछ तो लिख के आए। आ, तो चलिए शुरू करते हैं। The Tiger King, इसको लिखा है कल्कि जी ने। तो कल्कि ने इसे लिखा है और किस तरीके से लिखा है बता रही हूँ। अ, ये जो, अ, पूरा स्टोरी है ना, ये एक फ़नी स्टोरी है, ठीक है। मतलब जो स्टोरी है फ़नी स्टोरी है। किस टाइप से स्टोरी है? The king of Pratibandhapuram, Pratibandhapuram, the king of मतलब प्रतिबंधपुरम के जो राजा थे, वॉज कॉल्ड द टाइगर, वो टाइगर कहे जाते थे। बिकॉज क्यों? क्योंकि वो ही किल्ड 100 टाइगर्स, क्योंकि उन्होंने 100 टाइगर्स को मारा था, इसीलिए वो प्रतिबंध, प्रतिबंधपुरम के जो राजा थे उनको टाइगर कहा जाता था, ठीक है। On his birth the astrologers predicted, मतलब उनके बर्थ पर, ऑन हिज बर्थ द जो एस्ट्रोलॉजर थे उन्होंने प्रिडिक्ट किया था। ऐसा होता था पहले के ज़माने में जब राजा महाराजा हुआ करते थे तो एस्ट्रोलॉजर बताता था कि अरे ये बहुत आगे जाएगा, बहुत बढ़िया राजा बनेगा, ये ऐसा होगा वैसा होगा, तो एस्ट्रोलॉजर रखे जाते थे उस टाइम पे इसी चीज़ के लिए। तो एस्ट्रोलॉजर ने प्रिडिक्ट किया था कि the king would be killed by a tiger, कि ये ये जो किंग है ये, अ, ब-, अ, मतलब ये बाद में जब किंग बनेगा तो ये एक टाइगर के द्वारा मारा जाएगा। तो ये वही वाली बात हो गई कि, अ, कंस को बोला गया था कि इनका देवकी का आठवीं संतान उनको मारेगा, तो उन्होंने सारी संतानों को मार दिया था। तो इसी तरीके से इस त-, यहाँ पे ये कहानी पूरी वहीं पे बेस है कि उसको बोला, उसको ये प्रिडिक्ट किया गया था कि एक टाइगर के द्वारा वो मारा जाएगा, मरेगा। तो उसने क्या किया, so to, uh, uh, so to take revenge, uh, the start, uh, he started to kill tigers. वो, uh, फिर बदला लेने के उसमें आ गया, भले ही टाइगर ने उसको कुछ किया हो या न किया हो, भविष्य में क्या होगा उसे नहीं पता था, बट उसके मन में एक चीज़ ये बैठ गई कि वो क्या किया, वो सारे टाइगर्स को उसने मारना शुरू कर दिया, ठीक है। तो, अ, kill, uh, kill tigers. When the tiger population extinct, extincted in his kingdom, मतलब उसके राज्य में जब, अ, पॉपुलेशन जो है, थी टाइगर्स की वो ख़त्म हो गई, तो ही मैरिड टू अ प्रिंसेस, वो उसने एक प्रिंसेस से शादी की ऑफ अ किंग किंगडम, एक राज्य, वैसे ऐसे राज्य की राजकुमारी से उसने शादी की where he could kill the tiger, जहाँ वो टाइगर्स को किल कर सकता था।
After killing ninety ninety nine tiger sorry जब 99 टाइगर्स उन्होंने मार दिए, उस राजा ने मार दिए तो क्या किया उसने? The king was very excited to find the hundred tiger तो वो सौवे टाइगर को ढूँढने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। द मतलब वो मार, उसको मारना चाहता था। The Diwan took away his old tiger the sorry the Diwan took away his old tiger in the king's presence जब जो उस राज्य का जो दीवान था तो उसने क्या किया वो uh, एक ओल्ड बूढ़े टाइगर को किंग के सामने प्रेजेंट किया ठीक है? मतलब किंग के सामने लेके आया and the king shoot it और किंग जो था उसने उस टाइगर को मार दिया। But as the king's aim aim missed but क्या होता है कि उसका जो एम होता है मतलब गोली जो होती है वो छू मतलब टाइगर को छू नहीं पाती टाइगर के साइड से निकल जाती है। पर so later on it was killed by other hunter उसके बाद वो किसी दूसरे हंटर के थ्रू मारा जाता है मतलब वो राजा के थ्रू नहीं मारा जाता है। After some time the king was playing with his son कुछ टाइम बाद बाद उसके बाद कुछ समय तक ऐसे ही चलता रहा, सब कुछ बढ़िया से, और उसके बाद कुछ समय बाद प्लेइंग विथ his son जब जो किंग रहता है वो अपने बच्चे के साथ खेलता रहता है विथ अ वुडन टाइगर एक वुडन टाइगर से खेलता रहता है। A sliver of wood pierced in his hand तो उसमें से एक एक जरा सा लकड़ी का एक जैसे होता है ना कि कुछ खुर्चा रहता है, हाथ में चुभ जाता है तो वैसा था उसमें, ठीक है तो वो उसके हाथ में चुभ गया एंड स्प्रेडेड इन्फेक्शन और इन्फेक्शन फैल गया। थस द किंग डेड और उसका वो जो इन्फेक्शन था वो उसके पूरे शरीर में फैल जाता है, जिसकी वजह से किंग की जो होती है डेथ हो जाती है। It was a dramatic end of the Tiger King ये जो था, ये एक बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक एंड था उस Tiger King का। तो ये पूरा आपको summery मैंने बता दिया इस चैप्टर का The Tiger King का। और आई होप कि इससे रिलेटेड कोई अगर क्वेश्चन आता है तो भी आप लिख लेंगे। और ये अगर आपको लिखने के लिए आता है एटी वर्ड्स में तो ये इनफ है लिखने के लिए तो आप इसमें से कुछ तो लिख ही पाएँगे, कुछ छोड़ के नहीं आएँगे। सो uh, अगर वीडियो पसंद आई होगी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। All the best for exam thank you thanks for watching.